रंगों का त्यौहार होली का सीज़न चल रहा है और ऐसे में दही बड़े ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। दही बड़े का असली स्वाद जो होता है ना, वो तभी आता है जब वो बढ़िया सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनकर तैयार हो। कुछ ऐसी गलतियाँ होती हैं जिनके कारण अक्सर ये दही बड़े सॉफ्ट नहीं बन पाते हैं। आज के वीडियो में उन्हीं गलतियों के बारे में बात करेंगे और आपके साथ मैंने कुछ ऐसे टिप्स शेयर किए हैं जिन्हें फॉलो करके आप एक बार क्या हर बार बिल्कुल परफेक्ट दही बड़े बनाओगे, बिल्कुल सॉफ्ट और स्पॉन्जी। तो आज का वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा। आज की रेसिपी में थोड़ा सा ट्विस्ट भी है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको और आपकी पूरी फैमिली को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और आपके घर में जो भी गेस्ट आएंगे ना, सभी आपकी तारीफ़ करते रहेंगे। तो चलिए बिना देर के आज के सुपर डिलीशियस dahi vada की रेसिपी को शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो घंटे तक भिगोई हुई उड़द की दाल ली हुई है। इस कप से मैंने यहाँ पर एक कप उड़द की दाल ली हुई है। इसे मैंने बढ़िया तरीके से वॉश कर लिया है। अब हमें इसे करना होगा ग्राइंड। तो यहाँ पे मैंने एक ग्राइंडर जार लिया और इसमें मैंने सारा दाल डाल दिया है और इसे ग्राइंड कर लेंगे। इसमें मैंने ज़रा सा भी पानी ऐड नहीं किया है। यहाँ पर आती है सबसे इम्पॉर्टेंट बात। यहाँ पर हमें दाल को बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा ग्राइंड करेंगे। तो यहाँ पर हमारी दाल ग्राइंड हो चुकी है, इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब आती है सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा मेहनत वाला काम, जहाँ पर अगर आप थोड़ी सी भी गड़बड़ करोगे तो आपके दही बड़े ख़राब हो सकते हैं। उससे पहले मैंने इसमें ऐड किया है ज़रा सा अजवाइन और साथ में ज़रा सा नमक और हींग। इन सभी का इसमें बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आता है। अब करेंगे इसे मिक्स। सबसे पहले तो मैंने चम्मच हटा दिया, मैं इसे हाथों से ही मिक्स कर रही हूँ। आप इसे हाथों से आराम से मिक्स कर सकते हो, वरना अगर आप चाहो तो चम्मच का इस्तेमाल भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से फेंटना है। इसमें आपको थोड़ा समय लगेगा, तकरीबन आपको सात से आठ मिनट, या फिर अगर आपकी क्वांटिटी ज़्यादा है तो और भी ये टाइम बढ़ सकता है। आपको इसे एक ही डायरेक्शन में लगातार चलाते हुए बढ़िया तरीके से मिक्स करना है। जितने अच्छे तरीके से अभी आप इसे मिक्स करोगे ना, आपके दही बड़े या फिर दही भल्ले भी अगर आप बना रहे हो तो वो उतने ही बढ़िया सॉफ्ट और बिल्कुल मुलायम स्पॉन्जी बनकर तैयार होते हैं। जितनी मेहनत करके आप इसे बढ़िया तरीके से फेंटोगे उतना बढ़िया रेडी होगा। आप फेंट तो लोगे बट इसे चेक करना भी बहुत ज़रूरी है कि आपका बैटर परफेक्ट है या नहीं है। तो उसके लिए क्या करना होगा, एक तो साइन है कि जब आप उसे मिक्स करोगे ना तो मिक्स करते ही आपको पता चल जाएगा, क्योंकि जैसे जैसे आप उसे फेंटते जाते हो वो काफ़ी हल्का होते जाता है। बट फिर भी अगर आपको लग रहा है कि बढ़िया से चेक हो जाता तो अच्छा होता, तो आप एक कटोरी में पानी लें और उसमें आप थोड़ा सा वो मिक्स डाल के देखें। अगर वो पानी में तैर रहा है कुछ इस तरीके से, यानी कि आपका बिल्कुल बढ़िया रेडी है।
ज़्यादा मेहनत अब इसमें नहीं करनी, चलिए अब इसको साइड करते हैं। अब जैसा कि मैंने आपसे कहा कि मैं करने वाली हूँ एक ट्विस्ट, तो आज मैं बनाने वाली हूँ स्टफ़ दही बड़े, यानी कि मैं उसके अंदर एक छोटी सी stuffing फिल करने वाली हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हुए हैं, जिसमें थोड़ा सा सूखा नारियल लिया हुआ है और साथ में काजू हैं और किशमिश है। किशमिश को मैंने उसी तरीके से रहने दिया है, काजू और नारियल को मैंने चॉप्ड किया हुआ है। इसमें मैंने अभी वो जो बैटर मिक्स किया था ना दही बड़े के लिए, वो मैंने इसमें डाल दिया है तकरीबन एक चम्मच और थोड़ा सा फूड कलर। फूड कलर बिल्कुल ऑप्शनल है, और इसे बस मिला दिया और ये हमारा stuffing बनकर तैयार है। सारी तैयारियां हो चुकी हैं, चलिए फटाफट से हम अपनी दही वड़ों को फ्राई करते हैं। इसके लिए यहाँ पर मैंने तेल को गर्म होने के लिए रखा हुआ था। तेल हमारा बढ़िया गर्म हो चुका है। अब क्या करेंगे कि दही वड़ों को फ्राई करने के लिए यहाँ पे हमें चाहिए ये एक छोटी सी कटोरी। आपके पास जो भी नॉर्मल स्टील की कटोरी हो वो आप ले सकते हो, बस ध्यान रखना कि वो छोटे साइज़ का हो, क्योंकि ज़्यादा बड़े दही बड़े भी बनाओगे तो उतने अच्छे नहीं लगेंगे। इसमें मैंने सबसे पहले तेल से ग्रीस कर लिया है लगा करके। इसके बाद इसमें सबसे पहले थोड़ा सा मिक्स डालेंगे dahi vada वाला, उसे फैलाएंगे। उसके बीच में थोड़ा सा stuffing का हिस्सा डाल करके उसे थोड़ा डाल देंगे और ऊपर से वापस से जो नॉर्मल दही बड़े का हमारा मिक्स था ना, उसे डाल के कुछ इस तरीके से फैलाएंगे ताकि जो stuffing है ना वो बिल्कुल बीच में आ जाए और चारों तरफ से दही बड़े रहे। और बस अब क्या करेंगे, कटोरी को पलट करके आसानी से इसे निकाल लेंगे और इसे गर्म तेल में डाल देंगे। लग रहा है ना बढ़िया, बहुत आसान है, बहुत आसानी से बनकर तैयार हो जाता है। बिल्कुल इसी तरीके से बाकी बनाकर तैयार करेंगे। बस ध्यान रखिए कि हर बार आप उसे तेल से ग्रीस ज़रूर से कर लीजिएगा। और अगर आप नॉर्मल दही बड़े बनाना चाहते हो तो सेम प्रोसेस है, बस आप ये stuffing वाले पार्ट को स्किप कर देना और नॉर्मली जिस तरीके से आप बनाते हो दही बड़े उस तरीके से उसे तेल में डालते जाना। बिल्कुल इसी तरीके से मैंने बाकी सभी डाल दिए हैं। ध्यान रखिए आपकी कढ़ाई में एक बार में जितने दही बड़े आराम से फ्राई हो सके बस उतने ही डालिएगा, ज़्यादा मत डालिएगा। दही वड़ों को डाल देने के बाद इसमें तुरंत कलछी बिल्कुल भी ना लगाएं, इसे नीचे की तरफ से पक जाने दें। इसके बाद फिर इसमें कलछी लगाएं। अब बात करते हैं फ्लेम की, तो फ्लेम हमारा लो टू मीडियम रहेगा, क्योंकि अगर आप इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करोगे जल्दी जल्दी ब्राउन हो जाएगा लेकिन अंदर से कच्चा रह जाएगा। इसलिए इसे आप लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करें ताकि ये अंदर बाहर दोनों तरफ से बढ़िया तरीके से सिक करके तैयार हो। तो यहाँ पर ये हमारा दही बड़े के लिए वड़ा बनकर तैयार हो चुका है, बहुत ही बढ़िया गोल्डन हो चुका है। तो इसे हम निकाल लेते हैं, एक्सेस ऑयल अलग कर लेते हैं। इधर मैंने यहाँ पर एक पतीले में हल्का गुनगुना पानी लिया है, जिसमें मैंने ज़रा सा नमक और बिल्कुल थोड़ा सा हींग ऐड किया है। इसे अच्छे तरीके से मिला देंगे और अभी जो हमने वड़ों को फ्राई किया है उन्हें हमें तुरंत इस गर्म पानी में डाल देना है। ऐसा करने से क्या होगा, ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसे फॉलो करके आप अपने दही वड़ों को सुपर सॉफ्ट बना सकते हो। अगर आपको ये प्रॉब्लम आती है ना कि फ्राई करने के बाद जब हमने उन्हें सर्व किया तो वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं रहते, यही प्रॉब्लम होती है। आप उन्हें पानी में ज़रूर से डालें, तकरीबन इसे 15 से 20 मिनट तक रहने दें। इसके बाद आप उससे पानी से अलग कर लें। चलिए अब फटाफट से हम दही वड़ों को सर्व करते हैं, इसकी प्लेटिंग करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने पानी में से सोख करने के लिए रखा था ना, तो हाथों में लेकर के इसे हल्का सा प्रेस करेंगे ताकि जो भी इसका एक्स्ट्रा पानी हो वो निकल जाए। अब क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले डालेंगे दही। तो यहाँ पर ना मैंने दही में हल्का सा शुगर पाउडर डाल दिया था और इसे बढ़िया तरीके से फेंट लिया है। इससे दही में मिठास आ जाती है जो कि दही वड़ों में बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। अच्छे तरीके से मैंने दही डाला। इसके बाद मैंने इसमें डाला है इमली की ये खट्टी मीठी चटनी, जिससे दही वड़े में खट्टा मीठा दोनों ही फ्लेवर आएगा, बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा। अब खट्टा मीठा के साथ साथ हमें इसमें तीखा फ्लेवर भी चाहिए, तो मैं इसमें डाल रही हूँ ये हरी धनिया की चटनी। और अगर आपको इन चटनी की रेसिपीज़ चाहिए तो मैंने एक ही वीडियो में दोनों चटनी की रेसिपी शेयर की है। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है और देखना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में ही, आप चाहो तो देख सकते हो। और अब इसके ऊपर से कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे ज़रा सा चाट मसाला डाला है, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और ज़रा सा मैंने इसमें भुने हुए जीरा का पाउडर ऐड किया है। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और यहाँ पे ये dahi vada आप देख सकते हो कितना ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है और खाने में ये इतने ज़्यादा टेस्टी होते हैं ना, आप एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। और आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। और अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर से शेयर करिएगा। मिलूंगी आपसे किसी दूसरे वीडियो में ऐसी ही किसी दूसरी मज़ेदार, आसान और डिलीशियस रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। राधे राधे।